फ्रेंड्स, इधर बहुत सारे लोगों ने कमेंट्स किया है जो एक ही सवाल पूछ रहे हैं कि क्या जब भी हम Cyber Cell के पास जा रहे हैं तो हमें एक Advocate के साथ जाना चाहिए या बिना Advocate के भी हम Cyber Cell के सामने जा सकते हैं। तो मैंने सोचा कि इस संबंध में एक वीडियो बनाकर आपको पूरी तरह से क्लियर कर दूं कि कब आप बिना किसी Advocate के Cyber Cell के सामने जा सकते हैं और किन परिस्थितियों में बिल्कुल आपको Advocate के साथ ही Cyber Cell के सामने जाना चाहिए। तो देखिए, ऐसा है कि जब भी आप Cyber Cell को खुद कांटेक्ट करते हैं और Cyber Cell आपको सामने से बुला रहा है कि भाई आप मेरे यहाँ आ जाओ और यहाँ पर बैठकर बातें करके मामले को सॉल्व कर लेते हैं, तो आप इस परिस्थिति में बिना किसी Advocate के Cyber Cell के पास जा सकते हैं और उनसे बात कर सकते हैं। अब ये आप पर निर्भर करता है, आप चाहें तो Advocate के साथ भी जा सकते हैं या इस पहली परिस्थिति में आप बिना Advocate के भी वहां पर आराम से जाकर Cyber Cell से बात कर सकते हैं। इसके अलावा अगर सीआरपीसी सेक्शन 91 के तहत डायरेक्टली आपको नोटिस किया जा रहा है Cyber Cell के द्वारा, जिसकी संभावना कम होती है, या फिर bank के द्वारा Cyber Cell आपको सीआरपीसी 91 के अंतर्गत नोटिस दे रहा है और bank को कह रहा है कि आपको सूचित करे कि आपको Cyber Cell के सामने उपस्थित होना है, तो इस परिस्थिति में भी आप Advocate के साथ या बिना Advocate के भी Cyber Cell के सामने जा सकते हैं। जहां तक बात रही सीआरपीसी सेक्शन 160 के नोटिस की, तो सीआरपीसी सेक्शन 160 के नोटिस पर भी आप चाहें तो Advocate को ले जा सकते हैं या इस नोटिस के अंतर्गत भी आप वहां पर बिना Advocate के भी जाकर अपनी बातों को Cyber Cell के सामने रख सकते हैं और जो भी एक्सप्लेनेशन है या जो भी सफाई देनी है, जो भी डॉक्यूमेंट्स देने हैं, वह आप Cyber Cell को सौंप सकते हैं। अब देखिए, मैं यह क्लियर कर दूं कि 91 या सीआरपीसी 160 के अंतर्गत अगर आपको नोटिस मिल रहा है तो फिर आपको Cyber Cell के सामने निश्चित रूप से उपस्थित तो होना ही पड़ेगा, चाहे Advocate के साथ हो या बिना Advocate के हो। कि अगर आप Cyber Cell के सामने उपस्थित नहीं होंगे तो इसके अलग लीगल कॉम्प्लिकेशंस होंगे जो आपको झेलने पड़ सकते हैं। लेकिन जहां तक सवाल है सीआरपीसी सेक्शन 41 ए का नोटिस या फिर Cyber Cell या कोई भी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी आपको सिंपल एक नोटिस जारी करके और इन्वेस्टिगेशन ज्वाइन करने का आदेश दे रहा है, इन दोनों परिस्थितियों में कभी भी आप अकेले Cyber Cell के सामने ना जाएं। मैं फिर से रिपीट कर दूं, चाहे सीआरपीसी सेक्शन 41 ए का नोटिस आपको मिला हो या एक सिंपल नोटिस Cyber Cell ने आपको थमाया हो जिसके अंतर्गत वह आपको आदेश दे रहा हो कि भाई इतने दिनों के अंदर आप Cyber Cell के सामने उपस्थित होकर इन्वेस्टिगेशन को ज्वाइन करें, इन दोनों परिस्थितियों में कभी भी भूल के भी बिना Advocate के Cyber Cell के सामने नहीं जाना चाहिए, नहीं तो हो सकता है कि आप एक अनवांटेड सिचुएशन में फंस जाएं। अनवांटेड सिचुएशन से यहां मेरा तात्पर्य यह है कि जब भी Cyber Cell आपसे पूछताछ करेगी तो हो सकता है आपको डरा के, आप पे प्रेशर क्रिएट करके, आपको पैनिक करके वह उल्टे सीधे सवाल जवाब करे और आप उस डर, अंडर प्रेशर या पैनिक होकर कुछ भी उल्टा सीधा जवाब दे दें, जिससे कि आपकी परेशानी और बढ़ जाएगी। अगर उस समय कोई Advocate आपके पास होगा तो डेफिनेटली वह एक पैनिक सिचुएशन में या अंडर प्रेशर आपको कोई भी गलत जवाब नहीं देने देगा या फिर किसी भी तरह के उन इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसियों के प्रेशर से आपको बचा सकेगा। अगर कोई लीगल कॉम्प्लिकेशंस खड़ी होती है, कोई लीगल इश्यूज खड़ी होती है, तो भी आपका Advocate उसे वहां बेहतर ढंग से समझ सकेगा और कोई लीगल एक्शन का सुझाव भी आपको दे सकेगा। इसलिए इसमें कहीं कंफ्यूजन की जरूरत नहीं है। अगर आप Cyber Cell के पास बिना नोटिस के जा रहे हैं, सीआरपीसी 91 के नोटिस के बाद जा रहे हैं या फिर सीआरपीसी 160 के नोटिस के बाद जा रहे हैं, आप Advocate साथ लेकर जाओ या ना जाओ कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन सीआरपीसी 41A और इन्वेस्टिगेशन ज्वाइन करने का नोटिस आ रहा है तो डेफिनेटली आप अपने Advocate के साथ ही वहां पर जाएं। तो आशा करता हूं कि इस संबंध में आप तमाम लोगों को क्लैरिटी हो गई होगी कि कब Advocate के साथ जाना है और कब विदाउट Advocate भी आप Cyber Cell या किसी भी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी के सामने जा सकते हैं।